सुप्रभात आप सभी को अपने YouTube channel mechanical lovers में स्वागत है। मैं मनदीप कुमार सिंह आज वैसे विद्यार्थियों के लिए जो टेंथ पास आउट कर चुके हैं, जो ट्वेल्थ पास आउट कर चुके हैं या ट्वेल्थ देने वाले हैं, ठीक है, तो ऐसे विद्यार्थियों के लिए आज मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेके आया हूँ जो सभी के मन में एक चिंता सा बना होता है और एक जिज्ञासा सा रहता है कि polytechnic कैसे करें, polytechnic है क्या, polytechnic करने के बाद हमें नौकरी अच्छा मिलेगा या बुरा मिलेगा, polytechnic करें या ट्वेल्थ के बाद बीटेक करें। तो बहुत सारे सवाल होता है हर एक विद्यार्थियों के मन में। तो कोशिश करेंगे जितने भी विद्यार्थियों हैं उनके कम से कम और ज़्यादा से ज़्यादा सवालों के हम जवाब दे सकें। तो चलिए आज बात करते हैं polytechnic कैसे करें। तो polytechnic में प्रवेश प्राप्त करने के बारे में संपूर्ण जानकारी आज आपको हम हिंदी में देंगे, क्योंकि हिंदी हमारा राष्ट्रीय भाषा है। अंग्रेजी अंग्रेजी सिर्फ एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए है, लेकिन हमें हमारे राज्य भाषा को हमेशा याद रखना चाहिए और हमेशा बोलते रहना चाहिए। चलिए अब आते हैं टॉपिक पे। जैसे आज का विषय रहेगा कि polytechnic क्या है, जैसे what is polytechnic course, polytechnic course करे या ना करें, टेंथ के बाद करें या ट्वेल्थ के बाद करें, polytechnic में कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं, कौन से कोर्स होते हैं, polytechnic करने के बाद क्या करें, polytechnic करने के बाद जॉब होगा या नहीं होगा, polytechnic के बाद बीटेक कैसा ऑप्शन है, polytechnic के बाद ITI अच्छा ऑप्शन है या बुरा ऑप्शन है, polytechnic के क्या फ़ायदे हैं, और लास्ट हम आपको कंक्लूजन बताएंगे। तो जैसे कि आप जानते हैं सभी विद्यार्थियों के मन में जो खास करके टेंथ पास आउट हुए हैं, जो ट्वेल्थ पास आउट हुए हैं या ट्वेल्थ के दे रहे हैं, सभी के मन में अगर polytechnic करने का विचार आता है तो ये सब सारे सवाल जागते हैं। तो आज हम इस सारे सवालों का धीमे धीमे में आपको सरल भाषा में आपको आज बताएंगे। तो चलिए टाइम बर्बाद ना करते हुए अपने टॉपिक पे चलते हैं। आप सभी ने polytechnic के बारे में तो ज़रूर सुना होगा, नहीं सुना तो कोई बात नहीं। यह एक डिप्लोमा कोर्स होता है जिसे टेंथ और ट्वेल्थ के बाद polytechnic में प्रवेश के लिए जा सकता है। जब आप अपनी स्कूल की पढ़ाई पूरी कर लेते हैं तो उसके बाद सोचते हैं कि अब आगे क्या करना है, तब आपके अपने दोस्त और रिश्तेदार विभिन्न तरह के सुझाव देते हैं कि यह कोर्स कर ले, वह कोर्स कर ले। तो उन सभी विकल्पों में से एक विकल्प polytechnic डिप्लोमा कोर्स का भी होता है।
कई विद्यार्थी polytechnic कोर्स ले तो लेते हैं, लेकिन उन्हें यह पता नहीं होता है polytechnic का मतलब क्या होता है या इसमें आप क्या बन सकते हैं। polytechnic कोर्स बहुत ही पॉपुलर कोर्स होता है, जिसमें आप अपनी रुचि के हिसाब से पढ़ाई करके अच्छी जॉब प्राप्त कर सकते हैं। अगर आप इसके बारे में और अधिक जानकारी पाना चाहते हैं तो हम आपको polytechnic course details in Hindi इस बारे में पूरी जानकारी देने जा रहे हैं और आपको अच्छी तरह से एक बेसिक डिटेल ज़रूर बता देंगे। चलते हैं, पहला जो सभी के मन में आता है, polytechnic क्या है, what is polytechnic courses. Polytechnic एक डिप्लोमा कोर्स होता है जो 10वीं और 12वीं कक्षा पास करने के बाद होता है। इसमें आप अपने रुचि के अनुसार किसी भी क्षेत्र में डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। यह डिप्लोमा कोर्स 2 से 3 वर्ष का होता है। polytechnic कोर्स को करने के बाद आप डिग्री के लिए सीधे बीटेक के सेकेंड ईयर में प्रवेश ले सकते हैं। इसमें बहुत सारे कोर्सेज और ब्रांचेज होते हैं जिन्हें आप रुचि के अनुसार चुन सकते हैं। polytechnic kaise kare, दूसरा सबसे बड़ा सवाल होता है कि polytechnic करे तो कैसे करे। चलिए, polytechnic polytechnic में प्रवेश लेने के लिए दो प्रक्रिया बनाई गई है। polytechnic में आप 10वीं या 12वीं कक्षा पास होने के बाद भी प्रवेश से ले सकते हैं। अगर आप 10वीं कक्षा अच्छे अंक से पास हैं तो आप सरकार polytechnic संस्थान में प्रवेश कर सकते हैं। लेकिन यदि आपके 10वीं कक्षा में अच्छे अंक नहीं आते हैं तो आप किसी भी निजी संस्थान में प्रवेश ले सकते हैं। तो आप जैसा कि आप देख रहे हैं, अगर आपके पास अच्छे मार्क्स है टेंथ में तो आप डायरेक्ट जो सरकारी polytechnic college है उसमें आप मार्क्स ले सकते हैं, और कम मार्क्स है तो जो प्राइवेट polytechnic college है उसमें भी आप ज्वाइनिंग कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं 10वीं कक्षा के बाद। 10वीं कक्षा से polytechnic में प्रवेश लेने के लिए आपको प्रवेश परीक्षा देनी होगी, जिसका नाम है DET, जिसे हम डिप्लोमा एंट्रेंस टेस्ट कहते हैं। जो छात्र polytechnic में प्रवेश लेना चाहते हैं उन्हें इस प्रवेश परीक्षा को पास करना अनिवार्य है। यदि आप इस परीक्षा में अच्छे अंक लाते हैं तो आप सरकारी संस्थान में आसानी से polytechnic डिप्लोमा कोर्स के लिए प्रवेश ले सकते हैं, नहीं तो आपको निजी संस्थान में ही प्रवेश लेना होगा। यदि आप 10वीं कक्षा से polytechnic का डिप्लोमा कोर्स करते हैं तो यह कोर्स करने की अवधि 3 वर्ष की होती है। 12वीं कक्षा के बाद यदि आप 12वीं कक्षा के बाद polytechnic या डिप्लोमा कोर्स करते हैं तो इसका बड़े फायदे हैं। एक तो आप 12वीं कक्षा पास कर लेते हैं, जिसके आगे आपके लिए प्रतियोगी परीक्षा जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम का बहुत ही अच्छा विकल्प होता है।
अगर आप 12वीं के बाद polytechnic का डिप्लोमा कोर्स करते हैं तब इस कोर्स की अवधि 2 साल की रह जाती है, जिससे आप 12वीं और polytechnic डिप्लोमा हासिल कर लेते हैं और 12वीं के आधार पर polytechnic के साथ जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन 12वीं से polytechnic का डिप्लोमा कोर्स करने के लिए आपको 12वीं कक्षा में भौतिक, फिजिक्स, रसायन विज्ञान जैसे केमिस्ट्री और गणित, मैथ विषय लेना पड़ता है। यदि उम्मीदवार 12वीं कक्षा से polytechnic college में प्रवेश लेना चाहता है तो उसके लिए उम्मीदवार को CET, जिसे हम कॉमन एंट्रेंस टेस्ट की परीक्षा को अच्छे मार्क्स से पास करना होगा, तभी आपको किसी सरकारी polytechnic college में प्रवेश मिलेगा, नहीं तो आपको किसी निजी कॉलेज में प्रवेश लेना होगा। तो जैसे विद्यार्थी जो ऐसे विद्यार्थी जो 12th पास आउट हो चुके हैं और polytechnic में जाना चाहते हैं, अगर उन्हें अगर सरकारी कॉलेजेस में जाना है तो आपको CET के एग्ज़ाम पास करना होगा और अच्छे मार्क्स आते हैं तो CET में, CET के थ्रू आप डायरेक्ट सरकारी polytechnic college में एडमिशन पा सकते हैं और नहीं तो निजी कॉलेज में आपको प्रवेश लेना होगा। चलिए, तीसरा सबसे बड़ा सवाल होता है कि polytechnic में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं और कौन-कौन से कोर्सेस होते हैं। तो दोस्तों, अभी हमने polytechnic कैसे करते हैं इस बारे में आपको बताया है। चलिए अब जानते हैं कि भारत में सबसे लोकप्रिय polytechnic course list. Diploma in computer science and engineering, diploma in civil engineering, diploma in electrical engineering, diploma in mining, diploma in electronics and communication engineering, diploma in mechanical जैसे automobile engineering, diploma in mechanical production engineering. ठीक है, तो ये सारे कोर्सेस हैं जो सभी को करने होते हैं। ठीक है, अब बात करते हैं polytechnic करने के बाद क्या करें। जैसे मान लीजिए आप polytechnic कर लिए हैं, उसके बाद आप सोच रहे हैं कि अब क्या करें, तो आगे चलिए। polytechnic डिप्लोमा करने के बाद अक्सर सात छात्र सोचते हैं कि अब इसके बाद क्या करें। polytechnic करने के बाद आपके पास दो विकल्प होते हैं। पहला, अगर आप नौकरी करना चाहते हैं तो किसी भी सरकारी या निजी क्षेत्र में कर सकते हैं। दूसरा, अगर आप अपनी पढ़ाई को और आगे जारी रखना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं। यदि आप polytechnic की पढ़ाई को पूरा करने के बाद आगे अपनी पढ़ाई को जारी करके जॉब पाएंगे तो आपकी polytechnic के बाद सैलरी और अच्छी जॉब दोनों मिल जाएगी। तीसरा सबसे बड़ा सवाल होता है polytechnic के बाद जॉब के बारे में। polytechnic डिप्लोमा कोर्स करने के बाद उम्मीदवार आसानी से गवर्नमेंट और प्राइवेट फील्ड में जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसे कई डिपार्टमेंट हैं जिनमें polytechnic डिप्लोमा कोर्स के प्राथमिकता दी जाती है। जैसे रेलवे विभाग में ऐसे कई सारी रिक्तियां वैकेंसी निकली होती है जिनके लिए polytechnic डिप्लोमा कोर्स होना बहुत ही ज़रूरी होता है। बिना polytechnic डिप्लोमा के आप इन रिक्तियों के लिए आवेदन नहीं कर सकते हैं।
चलिए तीसरा सबसे लास्ट सवाल से पूछा जाता है सभी विद्यार्थियों से कि polytechnic के बाद बीटेक कैसे करें। ठीक है, तो इसमें हम आपको बताएंगे आज कि आप polytechnic के बाद भी बीटेक कर सकते हैं। आप दो परीक्षा के माध्यम से बीटेक में प्रवेश ले सकते हैं। ये पहला होता है लीट एग्ज़ाम, जिसे हम लेटरल एंट्री एग्ज़ाम के माध्यम से और अन्य इंजीनियरिंग प्रवेश परीक्षा के माध्यम से भी आप ले सकते हैं। ठीक है, तो अगर आप polytechnic के बाद बीटेक करना चाहते हैं तो एक लीट एग्ज़ाम है और भी अदर एग्ज़ाम है, लेकिन आप लीट एग्ज़ाम पास करते हैं, लेटरल एंट्री एग्ज़ाम, तो आप डायरेक्ट polytechnic के बाद बीटेक कर सकते हैं। यदि आप polytechnic के बाद लेटरल एंट्री एग्ज़ाम के माध्यम से एडमिशन लेते हैं तो आपके सीधे इंजीनियरिंग के सेकेंड ईयर में एडमिशन मिलेगा। Lateral entry exam state level की परीक्षा होती है। आप अपने रैंक के अनुसार काउंसलिंग के समय अपने स्टेट से कॉलेज चुनने में सक्षम होंगे। ज़्यादातर इंजीनियरिंग कॉलेज में लेटरल एंट्री के लिए आरक्षित सीटें होती है, लेकिन ITI में कई लेटरल सीट नहीं है। अब बात करेंगे polytechnic के बाद ITI क्या है। अगर आप polytechnic करने के बाद ITI में जाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जेईई मेन और जेईई एडवांस देना होगा। इसके अलावा जो ITI में कई लेटरल एंट्री नहीं है, लेकिन इस परीक्षा के माध्यम से आप बीटेक के पहले वर्ष में प्रवेश लेने में सक्षम हैं। लास्ट है polytechnic ke faide क्या क्या हैं। तो आगे आपको polytechnic कोर्स करने के लिए कुछ फ़ायदे बताए गए हैं। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा यह कि इससे आप 10वीं या 12वीं कक्षा के बाद कर सकते हैं। दूसरा फ़ायदा है polytechnic डिप्लोमा में आपको कोर्सेज के बारे में प्रैक्टिकल तरीके से सिखाया जाता है। polytechnic डिप्लोमा को करने के बाद आप किसी भी सरकारी और निजी नौकरी के लिए आवेदन कर सकते हैं। इस डिप्लोमा कोर्स को करने के बाद आप सीधे इंजीनियरिंग के सेकेंड ईयर में प्रवेश ले सकते हैं। तो देख सकते हैं ये सारे फ़ायदे हैं जो भी अगर आप डायरेक्ट polytechnic के बाद बीटेक करते हैं तो सिंपल कंक्लूजन ये निकलता है। हाँ तो दोस्तों, अगर आपका सपना भी इंजीनियरिंग करने का है तो 10वीं या 12वीं कक्षा के बाद यह यह आपके लिए एक अच्छा विकल्प हो सकता है। polytechnic संस्थान द्वारा पेश किए गए सभी डिप्लोमा कोर्सेस छात्रों को संबंधित विषयों के साथ पहलुओं के बारे में परिचित करने के लिए होते हैं। इसमें छात्रों को महत्वपूर्ण बातें सिखाई जाती है ताकि वे खुद का व्यवसाय शुरू करने का योग्य बन पाए। पोस्ट अच्छी लगी हो और अगर आपको पसंद आया हो, अगर आपको मैं सा, आपका सारा डाउट जो भी टेंथ ट्वेल्थ के स्टूडेंट है सारा डाउट अगर मैं आपका क्लियर कर पाया हूँ, अगर उसमें मैं सक्षम हुआ हूँ, तो प्लीज़ मेरे जो यूट्यूब चैनल हैं जो हमारे हैं, प्लीज़ उसे लाइक और सब्सक्राइब कर दे कर दीजिएगा, क्योंकि आपका प्यार और सपोर्ट का हमें सख्त ज़रूरत होती है। धन्यवाद।